कि तो देखो फेली सवाल को अगर तुम देखोगे तर प्रैसर यहां पर देखो इस में जाई था gonnaUT अगर जैने में यहां से देखो गैस जो है कमप्रेसिन वोगा तो वर्ग डन वाइंदर गैस तो सबसे पहले यह देखो कि A से भी तक है no heat is supplied to the system मतलब डेल्टा क्यों क्या भई जीरो तो first law of thermodynamics जब यूज करोगे first law of thermodynamics तो first law of thermodynamics जब यूज करोगे तो यहां पर तुम्हें पता चल जाएगा heat given to the system is used internal energy plus work done के एक्कवल होगा तो यहां पर तुम्हें देखो कि तो delta q 0 है तो delta q plus delta w तो यहां internal energy मुझे चाहिए था तो minus work done के एक्कवल आ रहा है इसका मतलब है हुगा कि अगर pv diagram में delta w work done निकालों तो यह p delta v या area under pv diagram area under pv diagram तो area under the pv diagram निकालोगे तो यहां पर पूरा जो ट्रेंपेजियम बना है तो 1 by 2 multiplied by sum of the parallel side मतलब sum of parallel side तो यह a से लेगे यह वाली जो side है sum of parallel side वो कितना है 50 plus यह वाली side कितनी है तो यह वाली side है यहां पर 10 और यह kilo pascal में है तो 10 की पाउर 3 से भी multiply होगा ठीक है और multiplied by sum of height इनके बीच का height तो यह 200 इनके बीच का height कितना है तो 200 और minus 50 मतलब इनके बीच का height है 150 और सीसी में है तो सीसी क्यूबिक सेंटीमीटर तो 10 की पाउर minus 6 यहां से तो सेंटीमीटर यहां से तुम देखोगे वन क्यूबिक वन सीसी वन यहां से सीसी जो होता है क्यूबिक सेंटीमीटर होता है तो यहां से 10 की पाउर minus 6 इसे multiply कर दूंगा मैं तो यहां से तुम देखोगे यह वाली जो चीज है और multiplied यहां 150 से भी तो multiply करूंगा तो यहां से तो यहां से तुम देखोगे तो माइनस 4.5 जूल यहां से वरक्डन आ जाएगा ठीक है कि यहां से तो अगर तुम देखोगे यहां से 4.5 तो इसको लेजागे अगर यहां पर रखोगे तो इंटर्नल देखोगे माइनस और माइनस 4.5 तिया जाएगा प्लस 4.5 जूल गलती नहीं करना बहुत सारे बच्चे यहां पर गलती करते हैं तो यह फोर्थ आप्शन से ही है और यह सारे गलत है तो आयोब कि आपको समझ में आ गया होगा थेंक यू बैबार टेकर कोई दिक